Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का इंग्लिश बुक है। इस बुक का नाम है A Pact With The Sun, क्योंकि इसमें दो बुक चलता है। चैप्टर 2 है और इस चैप्टर का नाम है TheFriendlyMongoose, मित्रवत नेवला, मित्र के समान जो होता है उसको मित्रवत कहा जाता है। तो ये एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे तभी जान पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टोरी के बारे में कुछ बतलाया हुआ है। A farmer, his wife and their small child lived in a village. एक किसान, उसकी पत्नी और उसका एक छोटा बच्चा, वे तीनों एक गांव में रहते हैं। There was also a baby mongoose in the house. और उनके घर में उनके साथ एक छोटा नेवला उसके साथ में रहता है। Who they believed would be their son's companion and friend in future. जिस पर वे लोग विश्वास करते हैं कि आने वाले समय में नेवला उसके बेटे का दोस्त बनेगा, उसका साथी बनेगा। One day the farmer and his wife went out, leaving the child alone with the mongoose. एक दिन किसान और उसकी पत्नी अपने बच्चे को नेवले के भरोसे छोड़कर बाहर चले जाते हैं। फिर क्या होता है, कहानी हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं। Once a farmer and his wife lived in a village with their small son. एक बार की बात है, एक किसान और उसकी पत्नी अपने छोटे पुत्र के साथ एक गांव में रहते थे। They loved him very much. वे उससे बहुत प्रेम करते थे। We must have a pet, the farmer said to his wife one day. एक दिन किसान अपनी पत्नी से बोला, हमें ज़रूर कोई पालतू जानवर रखना चाहिए। When our son grows up he will need a companion. जब हमारा पुत्र बड़ा होगा तो उसे एक साथी की ज़रूरत पड़ेगी। This pet will be our son's companion. वह पालतू जानवर हमारे पुत्र का साथी होगा। His wife liked the idea. उसकी पत्नी ने उसके विचार को पसंद किया। One evening the farmer brought with him a tiny mongoose. एक संध्या किसान ने अपने साथ एक छोटा नेवला लाया। It's a baby mongoose, said his wife, but will soon be fully grown. यह एक नेवला का बच्चा है, उसकी पत्नी बोली, किंतु कुछ समय में वह पूरा बड़ा हो जाएगा। He will be a friend to our son. वह हमारे पुत्र का दोस्त हो जाएगा। और आगे यहाँ पे दिया हुआ है, Both the baby and the mongoose grew. नेवला और बालक दोनों बढ़ने लगे। In 5 or 6 months the mongoose had grown to its full size. 5 या 6 महीने में नेवला पूरा बड़ा हो गया, अपने पूरे साइज में आ गया।
A lovely animal with two shining black eyes and a bushy tail. वह प्यारा सा जानवर जिसकी दो चमकदार काली आंखें और एक झबरी पूंछ थी। The farmer's son was still a baby in the cradle, sleeping and crying alternately. किसान का पुत्र अभी तक बारी-बारी पालने में सोने वाला और रोने वाला बच्चा ही था। One day the farmer's wife wanted to go to the market. एक दिन किसान की पत्नी बाजार जाने की इच्छुक थी। She fed the baby and rocked him to sleep in his little cradle. उसने बच्चे को भोजन खिलाया तथा उसे झूलते हुए छोटे पालने में सुला दिया। Picking up the basket, she said to her husband, I am off to the bazaar. अपनी टोकरी उठाते हुए वह अपने पति से बोली, मैं बाजार जा रही हूँ। The baby is sleeping. बच्चा सो रहा है। Keep an eye on him. उसकी देखभाल करना। Frankly, I don't like to leave the child alone with the mongoose. साफ तौर पे मैं बच्चे को नेवले के साथ अकेला छोड़कर जाना पसंद नहीं करती। You needn't be afraid, said the farmer. तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, किसान ने कहा। The mongoose is a friendly animal. नेवला एक मित्रवत जानवर है। It's as sweet as our baby and they are the best of friends, you know. यह उतना ही प्यारा है जितना कि हमारा पुत्र है। तुम तो जानती हो वे एक दूसरे के सबसे अच्छे मित्र हैं। The wife went away and the farmer, having nothing to do in the house, decided to go out and take a look at his fields not far away. पत्नी चली गई और किसान के पास घर में करने के लिए कुछ काम नहीं था। इसी वजह से उसने पास वाले खेतों में जाने का और खेतों को देखकर आने का निश्चय किया। He ran into some friends on the way back and didn't return for quite some time. वापस आते समय कुछ दोस्तों से मुलाकात होने के कारण वह काफ़ी देर तक घर लौट नहीं पाया। यह स्टोरी का दूसरा भाग है और यहाँ पे कुछ बतलाया गया है। The farmer's wife return home from the market carrying a heavy basket. किसान की पत्नी एक भारी टोकरी के साथ बाजार से वापस लौट आई। She found the mongoose at the entrance of the house with blood on his face and paws. वह घर के दरवाजे के पास देखती है नेवला का मुंह और पंजों में खून लगा है।
She jumped to the conclusion that it was her son's blood and the mongoose was the guilty one. उसे लगा कि वह खून उसके पुत्र का था और उसका दोषी वह नेवला था। अब यहाँ पे डिटेल में ये कहानी आगे दिया हुआ है। The farmer's wife finished her shopping and came back home with a basket full of groceries. किसान की पत्नी खरीदारी समाप्त की और किराने के सामान से भरी टोकरी लेकर वापस आ गई। She saw the mongoose sitting outside as if waiting for her. उसने देखा कि नेवला बाहर इस तरह से बैठा है जैसे वह उसका इंतजार कर रहा था। On seeing her he ran to welcome her as was customary. उसे देखकर वह सदा की तरह उसका स्वागत करने के लिए उसकी ओर भागा। The farmer's wife took one look at the mongoose and screamed, Blood, she cried. किसान की पत्नी ने नेवले पर नजर डाली और चिल्लाई, खून। The face and paws of the mongoose were smeared with blood. नेवले का चेहरा और पंजे खून से सने थे। You wicked animal, you have killed my baby, she screamed hysterically. तू नीच जानवर, तूने मेरे बच्चे को मार दिया, वह पागलपन में चिल्लाई। She was blind with rage and with all her strength brought down the heavy basket full of grocery. वह गुस्से से अंधी हो गई और उसने अपनी पूरी शक्ति से उस सामान से भरी भारी टोकरी को खून से लथपथ नेवले पर दे मारी। On the blood smeared mongoose and ran inside to the child's cradle. और अंदर शिशु के पालने के पास तेजी से दौड़ती हुई गई। The baby was fast asleep. शिशु गहन निद्रा में सोया हुआ था। But on the floor lay a black snake torn and bleeding. किंतु फर्श पर एक काला सांप कटा फटा और खून से सना हुआ था। In a flash she realized what had happened. तुरंत ही उसने महसूस किया कि क्या यहाँ पे हुआ होगा। She ran out looking for the mongoose. वह नेवले को देखने के लिए बाहर दौड़ते हुए गई। Oh, you saved my child, you killed the snake, what have I done? ओह, तूने मेरे बच्चे का जीवन बचाया, तुमने सांप को मार डाला, मैंने यह क्या कर दिया? She cried, touching the mongoose who lay dead and still, unaware of her sobbing. नेवले को स्पर्श करते हुए वह रोते हुए चीखी, जो नेवला मृत और शांत पड़ा था और उसकी सुबुकियों से अनजान था। The farmer's wife who had acted hastily and rashly stared along at the dead mongoose. किसान की पत्नी जिसने बहुत जल्दी में वह बुरा कर्म कर दिया था, एकटक काफ़ी समय तक मृत नेवले को देखती रही। Then she heard the baby crying Wiping her tears she went in to feed him. तब उसे अपने बच्चे की रोने की आवाज़ सुनाई दी। उसने अपने आंसुओं को पोंछा और बच्चे को भोजन खिलाने के लिए अंदर चली गई। और यहाँ पे यह स्टोरी समाप्त हो गया है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये स्टोरी फ्रॉम द पंचतंत्र, पंचतंत्र से ये स्टोरी लिया गया है। और इस स्टोरी से हमें पता चलता है कि कोई भी फैसला हमें अचानक से नहीं लेना चाहिए। हो सकता है कि फैसला लेने में हमसे कोई गलती हो जाए, इसीलिए कोई भी फैसला लेने से पहले हमें सोच समझकर उस पर विचार कर लेना चाहिए। यहाँ पे इस चैप्टर का क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे 5 क्वेश्चन दिया हुआ है। नीचे में यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, do you have a pet, क्या आपके पास एक पालतू जानवर है? ए कैट और ये डॉग, एक बिल्ली या एक कुत्ता। इफ़ नॉट, अगर नहीं है, वुड यू लाइक वन, तो क्या आप इसमें से कुछ एक पालना चाहते हैं? इस तरह का कुछ यहाँ पे पूछा हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ। ये है चैप्टर 2 का question answer. Why did the farmer bring a baby mongoose into the house? He wanted to have a pet to give company to his child, so he brought home a baby mongoose to play with the child. Why didn't the farmer's wife want to leave the baby alone with the mongoose? The farmer's wife did not trust even her pet mongoose. She didn't want to leave her son alone with an animal. What was the farmer's comment on his wife's fears? The farmer tried to remove her fear. She said that the mongoose was a friendly animal, as sweet as their own baby. Why did the farmer's wife strike the mongoose with her basket? The farmer's wife saw that the face and paws of the mongoose were full of blood. She thought that mongoose had killed her son. So the farmer's wife hit the mongoose with her basket. Did she repent her hasty action? How does she show her repentance? Yes, the farmer's wife felt repent her hasty action. When she saw a snake torn and bleeding and her baby was fast asleep, she realized her mistake. She touched the mongoose and cried. यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। इस तरह का वीडियो हमारे चैनल में आते रहता है। आप हमारे वीडियो से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।